हेलो फ्रेंड, नीटिंग डिज़ाइन में देखिए बहुत ही खूबसूरत हमारा प्यारा सा टू कलर की डिज़ाइन, बहुत ही प्यारी और छोटी छोटी डिज़ाइन है। कोई बिगनर्स भी इसे बहुत आसानी से बना सकता है। और इस डिज़ाइन को आप किसी भी sweater में, जैकेट पे, कार्डिगन पे बनाइए, कहीं भी बनाइए, बहुत ही खूबसूरत और प्यारी सी डिज़ाइन है। बैक पोर्शन भी दिखाती हूँ मैं, देखिए बैक साइड से हमारी डिज़ाइन ये इस तरह से दिखती है। बहुत ही आसान और बहुत ही इजी हमारी ये डिज़ाइन है। तो आज के वीडियो में हम इस डिज़ाइन को बनाना सीखते हैं। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें सिक्स सिक्स के मल्टीपल फंदे चाहिए। थ्री फंदे ये पिंक है, थ्री वाइट, फिर थ्री पिंक, थ्री वाइट, और लास्ट में हम थ्री फंदे प्लस कर देंगे तो जो कलर हमारा स्टार्टिंग में रहेगा वही हमारा लास्ट में भी आ जाएगा। तो इस तरह से हम सिक्स सिक्स के मल्टीपल फंदे लेंगे और प्लस थ्री कर देंगे तो ये डिज़ाइन सेट हो जाएगी। तो आइए इस डिज़ाइन को बनाना सीखते हैं। और देखिए यहाँ पे मैं थोड़े से फंदे में ये डिज़ाइन बना करके दिखाती हूँ। और यहाँ मैंने सिक्स के मल्टीपल एटीन प्लस थ्री ट्वेंटी वन फंदों में इस डिज़ाइन को बनाना सीखते हैं। तो बॉर्डर बनाने के बाद जो हमारी फर्स्ट रो होगी वहाँ से हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो हमारा बेस कलर मैंने यहाँ पे ग्रीन लिया है तो वन हम ग्रीन से बनाएंगे और अब यहाँ पे हमने ऑरेंज लिया है तो वन हमारा ऑरेंज आ जाएगा और फिर वन हम ग्रीन से करेंगे। तो अब हम पूरी रो वन ऑरेंज और वन ग्रीन की बनाएंगे। तो एक हम ऑरेंज से करेंगे और एक हम ग्रीन से। बहुत ही आसान और सिंपल सी डिज़ाइन ये देखिए, वन ऑरेंज, वन हमारा ग्रीन, फिर वन हम ऑरेंज से करेंगे, one green, one orange, one green. और ये देखिए जब हम लास्ट में आएंगे तो लास्ट वाला फंदा हमारा वन ग्रीन रहेगा। और ये देखिए रो टू में इस ग्रीन फंदे को हम ऑरेंज से बनाएंगे। तो अब वन ऑरेंज और वन ग्रीन हम रिपीट करेंगे। तो जहाँ हमारे ग्रीन फंदे हैं वो हमारे ऑरेंज हो जाएंगे और ऑरेंज फंदों को हमें ग्रीन से करना है। तो अब ये वन ऑरेंज, वन ग्रीन, फिर वन ऑरेंज, वन ग्रीन। और ध्यान देते जाइएगा कि जो फंदे ऑरेंज के हैं वो ग्रीन से बन रहे हैं और जो ग्रीन फंदे हैं वो हम ऑरेंज से बना रहे हैं।
और देखिए, अब लास्ट वाला फंदा हमारा ऑरेंज का हो गया है। अब फिर हम सीधी तरफ़ आ जाएँगे रो नंबर थ्री। अब देखिए, यहाँ पे ऑरेंज है, इसलिए अब हमारा स्टार्टिंग में ग्रीन आएगा। तो रो नंबर थ्री देखिए, ये वन, टू, थ्री फंदे हम ग्रीन के करेंगे। अब ऑरेंज कलर से वन, टू, थ्री फंदे ऑरेंज। अब इसे ही हमें पूरी रो में बार बार रिपीट करना है। वन, टू, थ्री फंदे green, one, two, three orange. फिर हमारा ग्रीन आएगा। One, two, three green, one, two, three orange. और जब लास्ट में आएँगे तो यहाँ वन, टू, थ्री फंदे ही ग्रीन करेंगे। तो देखिए स्टार्टिंग में भी थ्री ग्रीन है और लास्ट में भी हमारा थ्री फंदे ग्रीन है। और देखिए रो फोर में हमें सेम कलर करना है। इस थ्री फंदे ग्रीन को हमें ग्रीन से बनाना है और ऑरेंज जो तीन फंदे हैं उन्हें हमें ऑरेंज से करना है। तो इस तरह से फिर थ्री फंदे हमारे ग्रीन और थ्री फंदे ऑरेंज हम पूरी रो में रिपीट करेंगे। तो देखिए मैं सेम कलर ही बना रही हूँ, ग्रीन फंदों को ग्रीन से और ऑरेंज फंदों को ऑरेंज से। फिर हमारा ग्रीन है तो ये ग्रीन आ जाएगा। और देखिए रो फाइव भी हमें सेम कलर, ये थ्री फंदे जो ग्रीन दिख रहे हैं उन्हें हम ग्रीन कलर से बनाएंगे और जो फंदे हमारे ऑरेंज के दिख रहे हैं उन्हें हम ऑरेंज से ही बनाएंगे। तो देखा कितनी सिंपल और बहुत इजी सी हमारी ये डिज़ाइन बन रही है। तो जो जो फंदे हमारे ऑरेंज के दिख रहे हैं उन्हें हम ऑरेंज से करेंगे और ग्रीन फंदों को ग्रीन से। और देखिए ये इस तरह से हमारी ये डिज़ाइन बन रही। और देखिए अब हम रो सिक्स पे हैं और इसमें शुरू में हमारा ग्रीन कलर है तो यहाँ पे वन हम ग्रीन को ग्रीन करेंगे। अब बीच वाले ग्रीन को वन हमारा ऑरेंज आ जाएगा। अब इसे ही हमें पूरी रो में रिपीट करना है। One green, और वन हमारा ऑरेंज। फिर वन हम ग्रीन से करेंगे और वन हमारा ऑरेंज। और ध्यान दीजिएगा, ये तीन फंदे जो ग्रीन है, वही बीच वाला ऑरेंज हो रहा है और यहाँ ऑरेंज के जो तीन फंदे हैं, उसमें बीच वाले फंदा हमारा ग्रीन कलर से बन रहा है। तो ये देखिए, वन ग्रीन, वन ऑरेंज, फिर वन हमारा green, one orange, one green, one orange. तो पूरी रो हम बना करके फिर दिखाते हैं। और देखिए लास्ट में फिर हमारा वन ग्रीन आया। और ये देखिए अब हम रो सेवन में आ गए हैं और इसमें देखिए जो हमारा ग्रीन है इसे हम ऑरेंज से करेंगे और इस ऑरेंज वाले फंदे को हम ग्रीन से करेंगे। और अब हमारा वन ऑरेंज वन ग्रीन पूरी रो बनेगी। वन हम ऑरेंज से करेंगे और वन हमारा ग्रीन। और इसमें भी ध्यान देना है जो फंदे ये ग्रीन के हैं वो ऑरेंज हो रहे हैं और जो ऑरेंज वाले फंदे हैं वो हमारे ग्रीन से बन रहे हैं। तो वन ऑरेंज वन ग्रीन, फिर ये हमारा ऑरेंज हो जाएगा और वन ग्रीन, फिर वन ऑरेंज वन ग्रीन। ये पूरी रो अब हमारी ऐसे ही बनेगी। ये वन ऑरेंज वन ग्रीन और वन हमारा ऑरेंज आ जाएगा। और अब हम बैक साइड आ जाएंगे रो नंबर एट। और यहाँ देखिए लास्ट में ये थ्री फंदे जो ग्रीन के थे अब वो यहाँ पे थ्री फंदे ऑरेंज के हो जाएंगे। तो रो नंबर एट जिसमें वन टू थ्री फंदे ऑरेंज, वन टू थ्री हमारे ग्रीन। अब थ्री ऑरेंज थ्री ग्रीन हम पूरी रो में रिपीट करेंगे। वन टू थ्री फंदे ऑरेंज, वन टू थ्री फंदे ग्रीन। थ्री हमारे ये ऑरेंज हो गए और थ्री फंदे हमने ग्रीन से बनाए और लास्ट में फिर थ्री फंदे हमारे ऑरेंज कलर से हो जाएंगे। और देखिए अब हम रो नाइन पे हैं और इसमें हमें सेम कलर करना है, ऑरेंज फंदों को ऑरेंज और ग्रीन को ग्रीन। तो ये देखिए थ्री फंदे ऑरेंज को हम ऑरेंज से बनाएंगे और थ्री फंदे ग्रीन को हम ग्रीन कलर से। फिर ये हमारे थ्री ऑरेंज है तो इसे हम ऑरेंज से करेंगे और ग्रीन फंदों को ग्रीन से।
सेम कलर है, कोई कलर चेंज नहीं करना है। जो कलर हमें दिख रहे हैं, हमें उसी कलर से बनाना है। तो लास्ट में देखिए, ये थ्री फंदे हमारे ऑरेंज के हो गए हैं। और ये हमारी रो टेन और इसमें भी हमें सेम कलर थ्री फंदे ऑरेंज को ऑरेंज करेंगे और थ्री फंदे जो ग्रीन है उसे हम ग्रीन कलर से ही बनाएँगे। फिर हमारा ये ग्रीन है तो ग्रीन और ऑरेंज फंदे हमारे ऑरेंज कलर से। और देखिए, ये हमारी रो टेन तक डिज़ाइन बन गई। और फिर इसके बाद फिर हम रो नंबर वन से लेकर रो नंबर टेन तक की डिज़ाइन को फिर रिपीट करेंगे। तो ये देखिए, इन्हीं टेन रो की डिज़ाइन को जब मैंने रिपीट किया है तो कितनी खूबसूरत और प्यारी सी हमारी डिज़ाइन बन के आई है। मेरा ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करके बताइए कि ये डिज़ाइन आपको कैसी लगी। Thank you.